ये वो तो नहीं। बीहडों की गोद में बना नया कॉलेज और उसका हॉस्टल दोनों खाले हो चुके थे। अधिकांज विद्यार्थी देशहरे की चुट्टियों में अपने अपने घर जा चुके थे या जाने की तैयारी में थे। अमित को हॉस्टल थोड़ी देर से मिला था और उसका घर भी बहुत दूर था। हॉस्टलर होने के बाद उसकी पहली चुट्टी थी। दस दिनों के लिए वो घर न जाकर हॉस्टल में ही रहना चाता था। नैने दोस्तों के संग उसे अच्छा लग रहा था। संजू, गौरीनात और विने के साथ प्लैन बनाया कि छुट्टियां हॉस्टल में ही बिताए जाएं। जिस उजाड में ये कॉलेज बना था, उसके आसपास रौनक नहीं थी। शहर के कॉलेज की बात ही कुछ और होती है। अब तक उसके सारे सगे सम्मंधी अपने बच्चों को शहर के कॉलेज ही पढ़ने भेचते थे। वहां लड़के हॉस्टल की कमी की वज़ा से कैंपस स बाहर लॉज में रहते थे। नील गायों से खेत बचाने के लिए किसान न जाने क्या क्या बचाते। स्वभाव से डरपोक अमित का दिल बैठ चाता। वो तो हॉस्टल में काफी लड़के थे सो डर आता और चला जाता। हॉस्टल के वाडन ने एलान कर दिया था कि छुट्टियों में जनरेटर नहीं सी लाइट थी। उसके कमरे की दीवार के पीछे घने पीड़ थे। उसे लगा जैसे उन पीड़ों पर कुछ हलचल हो रही है। हलचल की आवाजें वो साफ सुन पा रहा था। उसके तीनों पार्टनर गहरी नीद में बेखबर होकर सो रहे थे। उन पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। लेटे लेटे अमित के अंदर बेचैनी बढ़ने लगी। उसे लगा जैसे कोई उसका हाथ खीच रहा है। वो बेचैन होने लगा। सोते सोते ही उसने जैसे किसी का हाथ पकड़ लिया। कौन है? कौन है? अपनी ही आवास गले में घुट कर रह गई। सूखे पत्तों में सरसरा हट हुई। उसकी आखें जटके से खुली। सामने खिडकी खुली थी और अंधेरा घने वरिक्ष से चंचन कर कमरे के अंदर फैल रहा था। पक्षियों की अजीब सी आवाजें सुनाई दी। उसका सीना भारी होने लगा। मानो कोई भारी भरकम जीव कूद कर चा हैं क्योंकि उसके पार्टनर बेहोश से पड़े हुए थे। बिस्तर से उठने का मन न हुआ। हिम्मत जवाब दे गई थी। किसी तरह घिसटते हुए जगा। हाथ बढ़ाकर डरते डरते उसने लाइट चलाई। विजली खायब। उसके पास माचिस से मुमबत्ती जलान के लिए कोई था नहीं या कोई जवाब दे नहीं रहा था। अमित को कुछ सूझा नहीं। अगर कुछ नहीं था तो अपने सीने में भारीपन और अपने शरीर पर किसी अद्रिश्य जीव का कूद कर बैठ चाना, सब कुछ उसे एक रहस्यमई दुनिया का हिस्सा लग रह अमित ने बच्पन में भूतों की कहानिया खूब सुनी थी। गाउं में उसारे में खूब कहानिया कही जाती थी। और उन कहानियों को सुनकर सब डरते रहते। तो क्या यहां पर भूत है। उसने मुमबत्ती की रोश्नी से देखने की कोशश की। मुंबत्ती में छोटी छोटी चीजों की बड़ी परचाई देखकर अमित बार बार चौक रहा था उसे लगा उसके कमरे के बेहद नस्दीक कोई है उसके कमरे के पास कोई चहल कदमी कर रहा है अमित का डर के कारण बुरा हाल था तब ही उसे लगा कि पैरों की ये आहट उसके कमरे के एकतम नस्दीक है और मुंबत्ती की रोश्णी में भी उसने किसी की पैर देखे उसे लगा कोई तो है जो उसके पास बहुत ही सधे कदमों से आ रहा है उसे लगा अभी अभी जैसे कोई रोश्णी एकदम से भाग कर गई है वो हारा हुआ सा वहीं खड़ा हो गया नींद एकदम से उसकी आँखों से गायब हो गई थी हॉस्टल में भाए भाए करके हवा अपना राद्र रूप दिखा रही थी अमित की बाजू को छूकर जैसे कोई भागा हो उसके हाथों से मुम्बत्ती गिरते गिरते बची अमित अमित दरवाजा खोलो कोई जोर-जोर से दरवाजे पर पैरों से दस्तक दे रहा था कौन इस वीराने में उसको आवाज दे रहा होगा और इस वक्त क्यों अमित का डर के कारण बुरा हाल था उसके सामने जो आ रहा था उसकी तस्वीर भी उसने नहीं देखी थी वो जानता भी नहीं था उसे की वो कौन है तभी उसे लगा जैसे कुछ टपक रहा है जैसे कहीं से पानी पूरी सडक पर कुटे डरावनी आवाजे निकाल रहे थे उसने डरते डरते कमरे का दर्वाजा खोला सामने कोई नहीं था मगर पीछे से आवाजे आ रही थी उसे लगा जैसे कोई मेन गेट भी चिजूड रहा है अब उसने मुंबत्ती रखती और टॉर्च का सहरा लिया टॉर्च के साथ वो अपने हॉस्टल से बाहर निकला जैसे ही वो गेट के बाहर आया अचानक उसके सामने एक खून से लटफ़त कटा हुआ हाथ आकर गिरा हाथ छट पटा रहा था जैसे उसमें खुद की जान हो अमिद बदहावास सा बाहर भागा उसे लगा जैसे कोई और भी उसके साथ भाग रहा है रात के बारा बच गय थे अब वो और भी जादा डर गया था उसका शरीर सूखे पत्ते की तरह काप रहा था जैसे उसके पीछे नजाने कौन पड़ा हो कुछ दूर पैदल भागते भागते एक ही रिक्षा दिखा उसने और कुछ नहीं देखा और एकदम से उस रिक्षे पर जूल गया भाईया, भाईया मुझे यहां से ले चलो बस शहर तक पहुँचा दो नजाने यहां पर कौन है और मुझे अजीब अजीब आवा से आ रही है रिक्षे की सीट पर उकडो नीद में डूबे हुए रिक्षे वाले ने अमित को विचित्र नजरों से देखा अक्टूबर की हलकी सर्द रात थी रिक्षे वाले ने पतली चादर में खुद को लपेटा हुआ था वो भी एक बेहद घबराई हुई सवारी को उसके किसी परचित के यहां ले जाने को तयार हो गया अमित को कामते देखकर रिक्षे वाले ने घर्राई हुई आवाज में कारण पूछ ही लिया कोई पीछा कर रहा है मेरा हॉस्टल में बहुत आवाज है मुझे नहीं रहना यह रिक्षे वाले ने उसे मुड़ कर देखा उसकी गर्दन पूरी मुड़ गई कहीं वो ये तो नहीं अमित की चीक निकल गई जब उसने देखा कि रिक्षे वाले के दोनों हाथ कटे हुए थे और रिक्षा चल रहा था उसके कटे हाथों से वही आवाज आ रही थी जो उसने अभी अभी सुनी थी टप टप काटो तो खून नहीं उसका खून जमने लगा वो एकदम से रिक्षे से कुदा और उसने पीछे से आती हुई बाइक को भी नहीं देखा बाइक वाला पीछे से चीखता रहा मुझे बचाओ अमित उसकी आवास सुनकर पीछे मुडा तो उसने देखा कि अंधेरी सरक पर बाइक बीचो बीच खड़ी है और उसके हैंडल पर किसी के कटे हुए हाथ जूल रहे है अमित ने बदहावास होकर भागना शुरू कर दिया भागता भागता वो एक मोल पर पहुचा दूर दूर तक रास्ता सुनसान कहीं कोई नहीं एक चाय की दुकान खुली थी उसकी सास में सास आई बहुत देर हो गई थी उसे इस तरह डरते हुए भटकते हुए अब वो सुस्ताना चाहता था उसका शरीर काप रहा था उसे लगा जैसे वो अभी गिर पड़ेगा वो बेंच पर बैठ किया अपनी फोलती सासों को नियंत्रित किया कौन हो भूत परेद पीछे पड़ गए है क्या जो इत्ती दूर से दोड़ते हुए आ रहे हो का है मिलखा सिंग बने हुए हो चायवाला बोलता जा रहा था अमित ने उसे अपनी परिशानी बताई और शाम से लेकर अभी तक जो भी उसके साथ हुआ उसने एक एक बात पताई अमित के होश तो तब गुम हुए जब उसने देखा कि चाय अपने आप बन रही है और चायवाले के चेहरे पर मुस्कान है चायवाले ने चाय उसकी तरफ हवा में बढ़ाते हुए पूछा कहीं ये वो तो नहीं और फिर भयंकर अटाहास करने लगा अमित का खून एक बार फिर से जम गया और वो डर कर भागने लगा उसको लगा जैसे उस चायवाले के आधे कटे हुए हाथ उसका पीछा कर रहे हैं और उसके हाथों ने चायवाले के शरीर से अलग होकर उसके पैर पकड़ लिये हैं वो रास्ते पर एक तीले से टकरा कर गिर पड़ा हार नहीं मानी और वहां से उठा और भागता चला गया आगे जाकर उसने एक कार खड़ी देखी उसकी पारकिंग लाइट जल रही थी उसकी सांस में सांस आई अब उसके पैरों में जरासी भी चलने की ताकत नहीं बची थी उसके पैरों से खून भी बहने लगा था और उसकी सांस अब भयानक तरीके से फूल गई थी हवा में टंगे हुए हाथ उसे परिशान कर रहे थे अमित को अपने गले में कुछ अटकता सा महसूस हुआ उसे लगा वो दो हाथ उसका गला दबा रहे हैं उसके गले से गोंगोंगी आवाज निकल रही थी अमित को लगा जैसे वो मरने वाला है तभी उसने पूरी ताकत से कार को आवाज लगाई कार के अंदर से ड्राइवर ने सिर बाहर निकाल कर हाथ के इशारे से कुछ पूछा हाफते कापते अमित उसे अपना किस्सा सुनाने लगा हास्टल में उसके साथ जो हुआ और उसके बाद कैसे वो रिक्षे वाले की गिरफ्त में आया और फिर चाए वाले के कटे हाथ उसका पीछा करते करते यहां तक आ गए कुत्तों की लड़ाई अब तेज होने लगी थी अजीब सी आवाजों से जितना अमित पीछा चुड़ाना चाह रहा था उतना ही वो आवाजें उसे अपने गिरफ्त में ले रही थी अमित की पूरी कहाने सुनने के बाद वो ड्राइवर हसा मैं तुम्हे कहा तक छोड़ सकता हूँ मैं तो नीचे शहर तक जा रहा हूँ सुभे तक लाटूँगा बोलो तो ले चलू उसके प्यार भरे आश्वासन ने अमित को आश्वस्त किया मगर जैसे ही वो कार में घुसने को हुआ वैसे ही उसकी निगाहें ज्राइवर के हाथों की तरफ गई वो एक बार फिर से जड़ हो गया उफ क्या हो रहा है कौन कर रहा है उसके साथ ये सब इतने कार का गेट फटाक से बंद किया और फिर दौर लगाना शुरू कर दिया अब उसके पैरों ने बिलकुल जवाब दे दिया था और अब वो एक भी कदम नहीं चल सकता था उसकी समझ में बिलकुल नहीं आ रहा था कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा है उसे लगा जैसे सारे कटे हुए हाथ उसके चारों तरफ आ गए है और उसे परिशान कर रहे है दो हाथों ने उसका गला पकड़ लिया है दोने उसकी कमर और दोने उसके पैर और वो चाह कर भी आगे नहीं बढ़पा रहा है वो भाग जाना चाहता है दोड़ते दोड़ते वो नदी तक पहुँच गया पुराने किले से होकर बहने वाली इस नदी के बारे में न जाने कितने कहानिया लोगों की बीच थी न जाने कितने लोग इसमें समा गए कभी बाहर नहीं आए अमित को तो तैरना भी बहुत जादा नहीं आता पीछे गुलाबी ठंड में नदी के पानी पर नाव चलने की आवाज से अमित जैसे खो गया, उसने नदी के पानी से अपने चेहरे पर छीटे मारे और आस्मान की तरफ नजर खुमाई, पूरे चान की रात थी, मा कहती थी, आज की रात नजाने कितने लोग बहार आते हैं, जो कुछ समय मर गह, अमित ने पानी से अपना मूध होया और आखे बंद कर ली, तभी मल्लाह ने फिर पूछा, काहे भईया, क्या हुआ है, अमित ने सारा किस्सा बताया, शाम से लेकर अब तक, अब वो नदी के पानी में आकर कुछ शांती महसूस कर रहा था, उसने अपनी आखे बंद कर ली और चांदनी को महसूस करने लगा था, तभी अचानक से उसे कुछ अजीब सी टपटप की आवाज आई, वही आवाज जो उसके कमरे से आ रही थी, उसने देखा कि पतवार नियाब चल रही थी, मलाह ने सर्द आवाज में पूछा, कहीं ये वो तो नहीं, अमित की चीक निकल गई, उसे लगा अब और नहीं से पाएगा, ये सब बहुत जादा हो रहा था, ये सब क्या था, इसके भी हाथ आधे कटे हुए, उसने कुछ भी नहीं सोचा और वो एक पर भाग नहीं पा रहा, उसके पैर मन मन पर भारी हो गए, उसके पास और तैरने की भी ताकत न रही थी, अमित पे होश हो गया, सुभह वो हॉस्टल के गेट पर पड़ा हुआ था, उसे सिक्योटी गाड जगजोर रहा था, अमित को कुछ नहीं पता था, कि वो यहाँ प सब के कटे हुए हाथ उसे हर तरफ से जकड़े हुए हैं, सब हस रहे हैं, सब उसका मजाक उड़ा रहे हैं और पूछ रहे हैं, कहीं ये वो तो नहीं, वो चीखने लगा, उसे लगा जैसे उसके आसपास सभी लोगों के हाथ कट गए हैं, और वो कटे हाथों की शईया पर लेटा हुआ है और वो सभी हाथ उसके पूरे शरीर पर कबजा जमाए बैठे हैं वो चीख रहा है चीखते चीखते चितकार कर रहा है कौन हो तुम लोग और मेरे ही पीछे क्यों पड़े हो मैंने क्या किया है अमित को उसके हॉस्टल का सेक्योटी गार्ड जगजोर रहा था और आसपास अजनबी लोग खड़े थे उसने देखा गाड भी हाथ विहीन है बिना हाथ के जिजोड रहा है अमित डर के कारण सिमट रहा है उसके चारों तरफ हाथ ही हाथ हैं सामने की दिवार पर एक हून सनी हथेली की चाप है और हून से ही लिखा हुआ है कहीं ये वो आज के लिए बस इतना ही आगे के भाग के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें